हेलो लिसनर्स, आज के ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे पर्सपेक्टिव ग्रिड टूल के बारे में। यहाँ से हम क्या करेंगे, फाइल मेनू में जाएंगे, हम यहाँ से न्यू डॉक्यूमेंट ओपन करेंगे। या तो आप डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो आप कीबोर्ड से कंट्रोल एन को प्रेस करके आप अपने डॉक्यूमेंट्स को ओपन करोगे। ये न्यू डॉक्यूमेंट का हमारे पास डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। As per the default setting हम इसको ओके करते हैं। जैसे हम ओके करेंगे तो ये हमारे पास एक डॉक्यूमेंट ओपन हो गया है। ओपन करने के बाद हम क्या करेंगे, टूल बॉक्स से यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे पर्सपेक्टिव ग्रिड टूल। जैसे हम इसके ऊपर सेलेक्ट करते हैं, अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे एक पर्सपेक्टिव ग्रिड टूल जो है शो हो गया है। यहाँ से हम क्या करते हैं, ये जो हमारे पास टॉप, लेफ्ट, राइट और बॉटम में जो हमारे पास कंट्रोल से शो करते हैं, इनसे हम अपनी ग्रिड को कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आप इसकी हाइट को ऊपर इंक्रीज कर सकते हैं। आप जितना भी इसको ऊपर ले जाना चाहते हो अपनी डायग्राम के अकॉर्डिंगली, आप उसको उतना हाइट में मैनेज कर सकते हो। यहाँ से क्या है, आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। मीन्स अगर आपने लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड किसी भी साइड से आपको अपनी ग्रिड को मूव करवाना है तो आप यहाँ से भी सेटिंग कर सकते हो। अगर आप राइट हैंड साइड से करना चाहते हो तो यहाँ से हम लोग राइट हैंड साइड से जहाँ तक भी आप इसको ले जाना चाहते हो अकॉर्डिंग टू your need आप वहां तक इसको ले जा सकते हो। उसके बाद आता है हमारे पास यहाँ पे नीचे अगर आप देखोगे बॉटम में तो ये इसको हम क्या करते हैं, ये हमारी ग्रिड लाइंस को कंट्रोल करता है। ये आप देख सकते हैं कि हमें इसको अपने अकॉर्डिंगली मूव कर सकते हैं फ्रॉम द लेफ्ट एंगल से भी और राइट एंगल से भी। आप देख सकते हैं हम इसको जिससे किसी भी एंगल में हम इसको मूव कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास सेंटर पॉइंट। यहाँ पे अगर आपको मैं बताना चाहूंगी ध्यान से कि अगर आप सपोज इस वाले इधर वाले पोर्शन को मूव करना चाहते हो तो आप इस साइड से जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड का एरो है आप इसको मूव करेंगे। ये देख सकते हैं आप, आप इसको अपने अकॉर्डिंगली इसको सेट कर सकते हैं। और अगर आपको राइट हैंड साइड का इधर से लेफ्ट हैंड साइड का देखना है तो आप क्या करोगे, राइट हैंड साइड पे जो आपको एरो दिखाई दे रहा है आप इसको अपने अकॉर्डिंगली मूव कर सकते हो। देख सकते हैं जितना भी आपने इसको अपने अकॉर्डिंग नीड के अकॉर्डिंगली इसको मूव करना आप उतना इसको मूव कर सकते हो। मीन्स ये अपोजिट होता है। अगर आपका राइट हैंड साइड का ग्रिड आपने चेंज करना है तो लेफ्ट एरो, और अगर लेफ्ट हैंड साइड का ग्रिड आपने यूज करना है तो राइट हैंड साइड का एरो। ये होता है हमारा सेंटर का। सेंटर में भी आप जितना मर्जी इसको डाउन और अप कर सकते हो अपनी नीड के अकॉर्डिंगली, जितना भी आपने इसको रखना है। और यहाँ से भी हम अपनी ग्रिड्स को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। मीन्स आप यहाँ से इसकी जो कॉलम्स और रोज है उनको आप इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जितना भी आपने इसको इंक्रीज और डिक्रीज करना वो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से हम क्या करेंगे, पहले हम व्यू मेनू में जाएंगे। जैसे भी हम व्यू में करना चाहते हैं व्यू मेनू में जाएंगे, यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे।
पर्सपेक्टिव ग्रिड। पर्सपेक्टिव ग्रिड को सिलेक्ट करने के बाद अगर आप यहाँ पे देखोगे हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शंस आती हैं, one point perspective, two point perspective और थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव। अगर आप वन पॉइंट पर्सपेक्टिव पे वन नॉर्मल व्यू पे क्लिक करोगे तो आपको आपका जो पर्सपेक्टिव ग्रिड जो है वो इस फॉर्म में शो होएगा। अगेन हम व्यू मेनू में जाएंगे और हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे पर्सपेक्टिव ग्रिड और यहाँ से टू पॉइंट को करेंगे तो two D two P normal view हमारे पास एज इट इज आ जाता है। अगेन हम व्यू मेनू में जाएंगे, यहाँ से हम पर्सपेक्टिव ग्रिड को लेके थ्री पर्सपेक्टिव में जाएंगे तो आपको ये इस तरीके से आपका ग्रिड जो है वो शो करेगा। हम वापस व्यू मेनू में जाकर इसको पर्सपेक्टिव को हम लोग जो हमारा बाय डिफॉल्ट जो था वो था टू पॉइंट पर्सपेक्टिव और हम इसको यहाँ से टू पी नॉर्मल पे सिलेक्ट कर देते हैं। तो आप व्यू मेनू में जाकर भी आप अपने पर्सपेक्टिव ग्रिड का व्यू जो है वो चेंज कर सकते हो। अगर आप चाहते हैं कि कुछ आपने इसमें चेंजेस करनी है तो आप कीबोर्ड से भी इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप कीबोर्ड से वन प्रेस करते हो तो ये आप देखेंगे ये आपको लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएगा। न्यूमेरिक की अगर आप वन प्रेस करोगे तो ये आपको लेफ्ट हैंड साइड पे मूव करता है और अगर आप टू प्रेस करोगे तो ये हॉरिजॉन्टल लेके जाएगा आपको और अगर आप थ्री प्रेस करोगे तो ये आपको राइट हैंड साइड पे लेके जाएगा। मीन्स दैट कि आप जो है इनको कीबोर्ड के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप देखोगे लेफ्ट पे टॉप पर जो आपको एक सर्कल शो हो रहा है, यहाँ पे जब हम माउस को होवल करते हैं तो आप देख सकते हैं यह हमें ग्रिड का व्यू दिखाता है। मीन्स ये कहाँ, ये कौन सा लेफ्ट है, राइट है तो राइट का शो करेगा, बॉटम है तो ये आपको बॉटम का शो करेगा। मीन्स दैट ये आप देख सकते हैं अभी जो है हमारा बॉटम पे है और अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये हमारा इस साइड का एरिया आ जाएगा लेफ्ट हैंड साइड का। अगर हम इधर क्लिक करते हैं तो ये हमारा राइट हैंड साइड का एरिया जो है वो शो कर देगा। मीन्स दैट कि आप यहाँ से भी व्यू कर सकते हो कि अभी हमारा ग्रिड का करंट पोजीशन कहाँ पर है। तो आज के ट्यूटोरियल में हमने पर्सपेक्टिव ग्रिड टूल का यूज करना सीखा कि हम इनको कि, इसके ऊपर हम किसी भी शेप को अरेंज कर सकते हैं, किसी भी बिल्डिंग का हम ग्रिड बना सकते हैं। ये सब चीजें जो इन सब को हम इस्तेमाल करते हैं पर्सपेक्टिव ग्रिड टूल में। Thank you.